नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आपके लिए झारखंड में शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के लेटेस्ट अपडेट को लेकर के। तो बताते चले, झारखंड में शिक्षक भर्ती का विज्ञापन बन करके हो गया है तैयार और जेएसएससी इसकी जल्द अधिसूचना जारी करेगा। बहुत ही जल्द आपको यहाँ पर बहाली होने वाली है। उससे पहले एक छोटी सी बात दोस्तों, यदि आप झारखंड में होने वाले टेट पास है one two five six two eight और झारखंड सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब टीम की तरफ से यहाँ पर नामांकन प्रारंभ कर दिया गया है सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए। तो ये दस दिनों तक आपका नामांकन चलेगा और विज्ञापन आने के बाद आपकी जो है यहाँ फर्स्ट बैच की स्टार्टिंग होगी। तो आप जल्द से जल्द नामांकन करवा सकते हैं। तो देखिए, एक से पाँच तैयारी के लिए आपको नौ सौ निन्यानवे रुपये लगेंगे और छः से आठ की तैयारी करना चाहते हैं तो भी नौ सौ निन्यानवे और दोनों की तैयारी करना चाह रहे हैं तो चौदह सौ निन्यानवे रुपये में आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है फुली एनसीईआरटी पाठ्यक्रम पर आधारित सारे नोट्स और पीडीएफ की तैयारी करवाई जा रही है, जो आपके एससीईआरटी झारखंड में चलने वाले पाठ्यक्रम पर होंगे। और यहाँ पर वहाँ से जाकर के देखने के बाद आपको 101 प्रतिशत सारे प्रश्न को भिड़ने की गारंटी रहता है, सारे प्रश्न मिलेंगे। तो आपके पास एनसीईआरटी किताब है या नहीं है, एससीईआरटी किताब है या नहीं है, उसकी आपको कोई चिंता नहीं करनी है। मैं आपको यहाँ पर सारे one two eight one two eight सारे सब्जेक्ट का मैं यहाँ पर तैयारी आपको पाठ्यक्रम पर आधारित करवा दूंगा, जिससे कि आपको 101 प्रतिशत पास होने की पूरी फुल गारंटी रहती है। तो जो भी आपके मन में देखिए अभी तक डाउट होते रहता है कि दो नंबर, चार नंबर, दस नंबर के कारण रिजल्ट खराब होता है, तो वो दो चार दस नंबर जो है आपके पक्के यहाँ से बढ़ने वाले हैं, कम नहीं होने वाले हैं। तो आप जरूर यहाँ पर जुड़ जाइएगा। हमारा मोबाइल नंबर देख रहे हैं, इस मोबाइल नंबर पर आप संपर्क करके सारी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों इसका डेमो क्लास इसके लिए अभी इसके पहले बैच जो चल रही है आकलन परीक्षा की चल रही है, झारखंड सहायक अध्यापक आकलन परीक्षा की। अब नए सिरे से आपके झारखंड सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा आने वाली है विज्ञापन, तो उसका एडमिशन प्रारंभ कर दिया गया है। आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं और एक ही बार आपको केवल फी देने हैं नौ सौ निन्यानवे रुपये। उसके बाद कोई भी फी आपको नहीं देना है, सारा हमारा यूट्यूब टीम काम करेगा। ठीक है, तो आगे देखते हैं। वैकेंसी के बारे में बताया जा रहा है कि झारखंड टीचर वैकेंसी झारखंड में निकलने वाली है। हजारों की संख्या में शिक्षक की भर्तियां, शिक्षक बनने का मिलने जा रहा है सुनहरा मौका। जो भी उम्मीदवार लंबे समय से इन भर्तियों के इंतजार कर रहे थे, पूरा होने जा रहा है उनका सपना। यानी जो 2013 का जेटेट पास है या जो 2019 16 का जेटेट पास है, वो दोनों उम्मीदवार यहाँ पर भर्ती में भाग ले सकते हैं और एक से पाँच, छः से आठ दोनों का शिक्षक बनने के लिए विज्ञापन में भर सकते हैं। तो इसके लिए है कि उम्मीदवार लग जाए इस परीक्षा की पूरी जी तोड़ तैयारी में। इन भर्तियों की घोषणा प्रदेश के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कर दी है। उन्होंने कहा है कि 15 नवंबर के पहले कभी किसी भी दिन छब्बीस हजार शिक्षकों की वैकेंसी यहां पर जारी कर दी जाएगी और उम्मीदवार के लिए एक महीना जो है फॉर्म भरने का समय दिया जाएगा और उसके एक महीना बाद जो है परीक्षा ले ली जाएगी। तो आप जल्द से लग जाएंगे। पंद्रह नवंबर के पहले ही वैकेंसी जारी होगी। इन वैकेंसियों के संदर्भ में जेएसएससी को आवश्यक दिशा निर्देश दे दिया गया है। इन छब्बीस हजार शिक्षकों की वैकेंसियों की बहाली के बाद झारखंड टेट का आयोजन किया जाएगा। इस घोषणा के बाद उम्मीदवार जो शिक्षक बनने का सपना अपने दिल में लेके बैठे थे, एक बार फिर से उनके दिल में उम्मीद की किरण जगी है। और यहाँ पर एक बार हेमंत सरकार जो है अपने चुनावी वादों के कारण यहाँ पर शिक्षकों की और पुलिसों की दोनों की बहाली करने जा रहे हैं। तो आप लोग जल्द से जल्द यहाँ पर जुड़ने का प्रयास करेंगे। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।